आज हम पढ़ेंगे वर्कशीट नंबर फोर्टी सेवन Hindi की। तो फिर बचा ही क्या? कौन सी वर्कशीट हम पढ़ रहे हैं? वर्कशीट में हमारी जो चैप्टर था, कौन सा पढ़ रहे थे? बच्चे काम पे जा रहे हैं, उसी के आगे का हम पोर्शन पढ़ेंगे। तो फिर बचा ही क्या इस दुनिया में? कितना भयानक होता है अगर ऐसा होता। भयानक है इसीलिए इससे भी ज़्यादा ये कि सारी चीज़ें हसमा मामूल पर दुनिया की हज़ारों सड़कों से गुजरते हुए बच्चे बहुत छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं। तो कवि क्या कहता है इसके बारे में हम पढ़ते हैं। कवि कह रहा है कि अगर सच में ऐसा हो है कि ये कितनी भयानक बात है और इस दुनिया के होने का कोई अर्थ ही नहीं है, परंतु कवि को इससे भी ज़्यादा भयानक तब लगता है जब उसे याद आता है कि बच्चे खेलने कूदने की सारी चीज़ें उपलब्ध होने के बावजूद वो बच्चे काम पर जाने के लिए विवश हैं। इसी कारण क्या है, कवि बहुत ही हरा, हताश व निराश है। सभी बच्चे जो होते हैं छोटे छोटे उनके लिए सभी के लिए हक है कि वो खेल सके, वो अपने लिए पढ़ सके और अपने नई नई सोच को बढ़ा सके। उनके वो क्या है, उनके जीवन का विकास होना है उसी टाइम पे और उसी बच, उसी टाइम पे अगर बच्चों को काम पे भेज दिया जाए तो क्या होता है, उनका विकास कहीं ना कहीं रुक जाता है। कवि की सोच यह थी कि दुनिया के में स्थित सभी खेलने कूदने की जगह एवं चीज़ें खत्म हो गई है, इसीलिए तो बच्चे काम पर जा रहे हैं। लेकिन जब वो ये देखते हैं कि ये सारी चीज़ें व जगह दुनिया में भरी पड़ी है, तब उसकी चिंता, तब उनमें चिंता घर कर गई कि उन्हें ये समझ में नहीं आता कि इन सारी चीज़ों के होने के बावजूद आखिर जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो दुनिया की हजार हजार सड़कों पर चलकर अपने अपने काम के लिए जा रहे हैं और उनके लिए विवश है। कवि के अनुसार बचपन खेलकूद, पढ़ाई लिखाई एवं बच्चों के विकास का समय होता है। इस वक्त उन पर कोई बोझ या ज़िम्मेदारी नहीं होनी चाहिए, इसलिए उन्हें हमारे सामने ये प्रश्न उठाया है कि आखिर बच्चे काम पर क्यों जा रहे हैं। चलिए हम पहला क्वेश्चन देखते हैं, बच्चे काम पर जा रहे हैं, कवि को ज़्यादा भयानक कब लगता है? कवि कवि को भयानक स्थिति तब लगती है जब दुनिया में सभी चीज़ें हैं जो बच्चों को पसंद है और जो बच्चे उन चीज़ों को ले रोने के लिए जिद करते हैं, उन चीज़ों की तरफ आगे भागे जाते हैं, किंतु बच्चे फिर भी काम पर जा रहे हैं, ये स्थिति उनके लिए सबसे भयानक है। सेकंड है, प्रस्तुत कविता में कवि ने बच्चों का से बचपन छीन जाने की पीड़ा व्यक्त की है, उनका इशारा किस ओर है, लिखिए। तो उनका इशारा बाल मजदूरी की ओर है, जब बच्चों को अपना पेट भरने के लिए खुद कमाने जाना पड़ता है। लेखक के अनुसार यह उनकी पढ़ाई लिखाई खेलकूद का समय है। बच्चों का बच्चों का इतनी अल्पायु में काम पर जाना पूरे शिक्षित समाज पर प्रश्न चिन्ह लगाता है।
तीसरा क्वेश्चन है, अपने मित्र या भाई बहन से बातचीत करके लिखिए कि सुविधा और मनोरंजन के उपकरण होने के बावजूद बच्चे वंचित क्यों हैं? तो इसका आंसर है, बच्चे सुविधा और मनोरंजन के उपकरणों के से दूर गरीबी और माता पिता द्वारा बच्चों पर ध्यान न देने के कारण हो जा, हो सकता है। बच्चा गरीब होने के कारण सुख सुविधा संचित नहीं कर सकता। ऐसा भी हो सकता है कि बच्चा गरीब हो इसलिए उसे सामान नहीं मिल पा रहा हो, या बच्चा क्या हो उसको दिया ही नहीं गया हो, उसके माँ बाप उसे ज़बरदस्ती काम के लिए भेज रहे हो। चौथा क्वेश्चन है, बच्चे काम पर जाना धरती के लिए सबसे बड़े हादसे के समान क्यों है? बच्चों का काम पर जाना धरती पे उनके लिए एक सबसे बड़ा हादसा है कवि के लिए। कैसे? धरती पे ये हादसे से कम नहीं है, क्योंकि जबकि एक शिक्षित समाज में छोटे छोटे बच्चे काम पर जा रहे हैं ताकि वो अपना पेट भर सके, तो उन्हें अपनी पढ़ाई छोड़नी पड़ती है। तो ये क्या है, ये एक तरह का एक सबसे बड़ा क्या है हादसा है कि छोटे छोटे बच्चे, पूरा हमारा समाज पढ़ा लिखा फिर भी तो छोटे छोटे बच्चे जिनको पढ़ने के लिखने के लिए टाइम मिलना चाहिए वो पढ़ नहीं पा रहे और काम पर जा रहे हैं। पांचवा प्रश्न है, यदि कोई व्यक्ति किसी बच्चे को काम पर रखता है तो उस व्यक्ति के खिलाफ क्या क्या कानूनी कार्रवाई हो सकती है, अपने मित्रों या माता पिता से चर्चा करके लिखिए। तो इसका आंसर है, यदि कोई व्यक्ति किसी बच्चे को काम पर रखता है तो चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को काम देना गैर कानूनी है। उसे छह महीने से दो साल तक की जेल जेल की सजा हो सकती है और उसे दो हजार से पाँच हजार तक जुर्माना पड़ सकता है। फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा वीडियो कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसे प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि सारे बच्चे आसानी से वर्कशीट को कम, काम कंप्लीट कर सके। Thank you.